नमस्कार, वनइंडिया हिंदी में आपका स्वागत है। मैं हूं शिवराज सिंह। कांग्रेस की आज यानी शनिवार को एक अहम बैठक होने जा रही है, लेकिन इससे पहले राष्ट्रीय जनता दल के वरिष्ठ नेता शिवानंद तिवारी ने एक बार फिर राहुल गांधी और कांग्रेस पर निशाना साधा है। साथ ही उन्होंने सोनिया गांधी को सलाह दी है कि वो अपना राजनीतिक उत्तराधिकारी के बारे में निर्णय लेते वक्त पुत्र मोह को त्याग दें और लोकतंत्र बचाने के लिए कदम बढ़ाएं। कांग्रेस की इस बैठक से पहले शुक्रवार को शिवानंद तिवारी ने फेसबुक पोस्ट में ये बातें लिखी हैं। RJD के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष शिवानंद ने कहा, कांग्रेस पार्टी की बैठक होने जा रही है, पता नहीं उस बैठक का नतीजा क्या निकलेगा, लेकिन ये स्पष्ट है कि कांग्रेस की हालत बिना पतवार के नाव की तरह हो गई है, कोई इसका खेवनहार नहीं है। ये स्पष्ट हो चुका है कि राहुल गांधी में लोगों को उत्साहित करने की क्षमता नहीं है। जनता की बात तो छोड़ दीजिए, उनकी पार्टी के लोगों का ही भरोसा उन पर नहीं है, इसलिए लोग कांग्रेस पार्टी से मुंह मोड़ रहे हैं। अपने फेसबुक पोस्ट में RJD नेता ने सोनिया गांधी को वो दौर याद दिलाया जब उन्होंने प्रधानमंत्री की कुर्सी त्याग दी थी। वो लिखते हैं, आपने प्रधानमंत्री की कुर्सी का मोह त्याग कर कांग्रेस को बचाया था। आज उससे भी ज्यादा महत्वपूर्ण ये है कि पुत्र मोह त्याग कर देश में लोकतंत्र को बचाने के लिए कदम बढ़ाइए। शिवानंद तिवारी ने आगे लिखा है कि खराब स्वास्थ्य के बावजूद बहुत ही मजबूरी में सोनिया गांधी काम चलाऊ अध्यक्ष के रूप में किसी तरह पार्टी को खींच रही हैं। मैं उनकी इज्जत करता हूं। मुझे याद है सीताराम केसरी के जमाने में पार्टी किस तरह डूबती जा रही थी, वैसी हालत में उन्होंने कांग्रेस पार्टी की कमान संभाली थी और पार्टी को सत्ता में पहुंचा दिया था। तिवारी ने कहा कि उनके विदेशी मूल को लेकर तब काफी बवाल हुआ था। BJP की बात छोड़ दीजिए, कांग्रेस पार्टी में भी उनके नेतृत्व को लेकर गंभीर संदेह व्यक्त किया गया था। 2004 के आम चुनाव का जिक्र करते हुए शिवानंद तिवारी ने कहा, सोनिया के नेतृत्व में कांग्रेस को बहुमत मिला था। सोनिया ही प्रधानमंत्री कुर्सी की स्वाभाविक अधिकारी थी, लेकिन उनका प्रधानमंत्री नहीं बनना असाधारण कदम था। उसी कुर्सी के लिए हमारे देश के दो बड़े नेताओं ने क्या क्या नाटक किया था, हमारे जेहन में है। RJD के उपाध्यक्ष ने आगे लिखा है, सोनिया गांधी के सामने आज एक यक्ष प्रश्न है, पार्टी या पुत्र, या यूं कहिए कि पुत्र या लोकतंत्र। कांग्रेस पार्टी की महत्वपूर्ण बैठक होने वाली है। मैं नहीं जानता हूं कि मेरी बात उन तक पहुंचेगी या नहीं, लेकिन देश के समक्ष जिस तरह का संकट मुझे दिखाई दे रहा है, वही मुझे अपनी बात उनके सामने रखने के लिए मजबूर कर रहा है। शिवानंद तिवारी ने आगे कहा है कि हो सकता है कि जिस पार्टी में मैं हूं उसका नेतृत्व मेरी इस बात को पसंद नहीं करे, लेकिन अब मैं किसी के पसंद या नापसंद से ज़्यादा अहमियत अपनी आत्मा की आवाज़ को देता हूं। मैं सोनिया गांधी से नम्रता पूर्वक अपील करता हूं कि जिस तरह से आपने प्रधानमंत्री की कुर्सी का मोह त्याग कर कांग्रेस को बचाया था, आज उससे भी ज़्यादा महत्वपूर्ण ये है कि पुत्र मोह त्याग कर लोकतंत्र को बचाने के लिए कदम बढ़ाएं।
बता दें कि इससे पहले बिहार विधानसभा चुनाव में महागठबंधन की हार के बाद शिवानंद तिवारी ने राहुल गांधी पर बड़ा हमला बोला था। उन्होंने कहा था कि कांग्रेस पार्टी महागठबंधन के लिए बाधा बन गई। कांग्रेस ने 70 उम्मीदवारों को मैदान में उतारा था, लेकिन 70 रैलियां भी नहीं की। राहुल गांधी बिहार में केवल 3 दिन के लिए आए। राहुल गांधी शिमला में प्रियंका गांधी के घर पिकनिक मना रहे थे। बता दें कि कांग्रेस की आज अहम बैठक है। इसमें पार्टी के स्थायी अध्यक्ष के चुनाव को लेकर चर्चा हो सकती है। माना जा रहा है कि राहुल गांधी को एक बार फिर पार्टी की कमान देने का फैसला किया जा सकता है। हालांकि वो फिलहाल इसके लिए राजी नहीं दिख रहे हैं। बैठक में उन्हें इसके लिए मनाने की कोशिशें भी हो सकती है। पिछले साल कांग्रेस अध्यक्ष पद से इस्तीफा देने के बाद राहुल गांधी ने कहा था कि वो चाहते हैं कि गांधी परिवार से बाहर का कोई नेता अध्यक्ष चुना जाए। तब मुकुल वासनिक, मीरा कुमार जैसे कुछ नेताओं के नाम की चर्चा भी रही थी। अब अगर राहुल अध्यक्ष पद के लिए तैयार नहीं होते हैं तो परिवार से बाहर के किसी नेता को पार्टी की कमान देने पर मंथन हो सकता है। ऐसे में गांधी परिवार के किसी करीबी और भरोसेमंद को ये जिम्मेदारी दी जा सकती है। इस खबर में फिलहाल इतना ही। तमाम अपडेट के लिए बने रहिए वनइंडिया हिंदी के साथ।